बच्चों, आज मैं तुमको एक कहानी सुनाती हूँ। एक बार एक बहेलिए ने कबूतरों को फंसाने के लिए चावल बिखेर दिए और थोड़ी दूरी पर छिपकर बैठ गया। कुछ देर बाद कबूतरों का एक दल अपने राजा के साथ उड़ता हुआ जा रहा था। कबूतरों ने जैसे ही धरती पर चावल देखा तो उनके मुँह में पानी भर आया। आहा, चावल, आज तो मज़ा आ गया, खूब पेट भर खाने को मिलेगा। यह कहते हुए सब कबूतर चावल खाने के लिए तैयार हो गए। अरे अरे, तुम क्यों उतर रहे हो? कबूतरों के राजा ने अपने साथियों को नीचे जाते हुए देखकर कहा, महाराज, खाने के लिए यहाँ ढेर सारा चावल बिखरा पड़ा है। ओह, अब मैं समझा कि तुम इन बिखरे हुए चावलों को देखकर ही नीचे जा रहे हो। हाँ महाराज, कितने सारे चावल हैं। आहा, आज मज़ा आ जाएगा। सारे कबूतर खुश हो रहे थे। आज उनके सामने चावल ही चावल बिखरे पड़े थे। कबूतरों का मन इन चावलों को देखकर ललचा रहा था। ठहरो, कबूतरों के राजा ने अपने साथियों को नीचे उतरने से रोका। क्यों? सब कबूतर आश्चर्य से राजा की ओर देखने लगे। तुम लोग लालच में अंधे हो रहे हो। लोभ प्राणी का सबसे बड़ा शत्रु है। तुम लोग जिन चावलों को देखकर खुश हो रहे हो ना, उन्हें किसी ने हमें फंसाने के लिए ही बिखेरा है। सारे कबूतर सोच में पड़ गए, मगर फिर भी उन्होंने उन चावलों की ओर जाना नहीं छोड़ा, क्योंकि भूख के मारे उनका बुरा हाल हो रहा था। कबूतरों का राजा समझ गया कि वे लोभ में अंधे हो गए हैं। वह जान गया कि उनके साथी अज्ञान और लालच के कारण विद्रोह पर उतर आए हैं। ऐसे लोगों को समझाना बिल्कुल बेकार है। सब कबूतर उन चावलों पर टूट पड़े और जाल में फंस गए। अब तो सब कबूतर एक दूसरे को बुरा भला कहने लगे, अरे, हम सबको तेरे बहकावे के कारण ही मौत के मुँह में जाना पड़ रहा है। हमारे राजा ने तो हमें सही सलाह दी थी कि लालच मत करो, मगर तुमने ही कहा था कि डरना तो कायरों का काम है। एक दूसरे पर दोष लगाने से लाभ नहीं होगा। अब तो धैर्य और साहस से यह सोचो कि मौत के मुँह से हम कैसे निकल सकते हैं। एकता में बहुत बड़ी शक्ति होती है। हम सब एक होकर मुसीबत का सामना करें। एकता में शक्ति है। चलो बंद हो, सब मिलकर ज़ोर लगाओ, जो होगा देखा जाएगा। यदि मरना ही है तो एक साथ क्यों न मरे। सारे कबूतर पूरे ज़ोर के साथ जाल समेत उड़ गए। दूर बैठे बहेलिए ने जब अपने शिकार और जाल दोनों को उड़ते हुए देखा तो उसका दिल डूबने लगा। वह भी तेज़ी से पीछे पीछे दौड़ने लगा। उसे यह आशा थी कि जब सब कबूतर थक जाएँगे तो अपने आप ही धरती पर गिर जाएँगे। बस वह उसी समय उन्हें पकड़ लेगा।
उस बहेलिए को यह नहीं पता था कि वह कबूतरों के पीछे पीछे कहाँ तक भागेगा, कहाँ पक्षियों की उड़ान और कहाँ उसे धरती पर दौड़ना था। थोड़ी दूर तक तो वह दौड़ता रहा, फिर बेचारा थक कर हार कर एक जगह बैठकर अपने भाग्य पर आँसू बहाने लगा। ऊपर उड़ रहे कबूतरों ने देखा कि बहेलिया थक कर बैठ गया है और उनका राजा भी पीछे पीछे आ रहा है। तब उनका साहस बढ़ा। तुम सब लोग जंगल में यहीं पर उतरो, यहाँ मेरा मित्र चूहा रहता है, वह इस जाल को काट देगा। इस तरह तुम सब आजाद हो जाओगे, राजा ने कहा। अपने राजा की बात सुनकर सब कबूतर जाल समेत नीचे उतर आए। कबूतरों के राजा का मित्र चूहा अपने बिल में बैठा आराम कर रहा था। जैसे ही उसने जमीन पर कुछ गिरने की आवाज सुनी तो वह डरकर सावधान हो गया। उसने समझा कि कोई शत्रु उसके बिल में बाहर उतरा है। इस बीच कबूतरों के राजा ने उसे आवाज दी, मित्र डरो नहीं, मैं तुम्हारा पुराना मित्र कबूतरों का राजा हूँ। मुझे इस समय तुम्हारी सहायता की जरूरत है। चूहों के राजा ने अपने मित्र की आवाज पहचान ली। वह बड़े उत्साह से झटपट अपने बिल से बाहर निकला और मित्र से बोला और उससे मिला। चूहे ने कबूतरों को जाल में फंसे देखा तो वह समझ गया कि वे सब अपनी किसी गलती के शिकार हो गए थे। कहो मित्र, कैसे हो? चूहे ने कबूतर राजा से पूछा। बहुत अच्छा हूँ, तुम सुनाओ कैसे हो? मैं ठीक हूँ, किंतु मेरे साथी बहुत परेशान हैं। मैं समझ गया हूँ मित्र, मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं। कभी-कभी हम लोग ऐसी भूल कर बैठते हैं, भूख प्राणी को अंधा कर देती है। मैं तो तुम्हारी और इन लोगों की हिम्मत की दाद देता हूँ कि ये लोग जाल को उड़ाकर मेरे पास ले आए हैं। हाँ मित्र, यदि हम बुद्धि और साहस से काम न लेते तो हम सब कब के मर गए होते। मित्र दुख के समय मित्र ही काम आते हैं। चूहे ने अपने साथियों को आवाज दी। सब चूहे एक के बाद एक एक करके बाहर निकले और उस जाल को काटने लगे। थोड़ी ही देर में सारे कबूतर उस जाल से बाहर निकल आए। सबने चूहों को धन्यवाद दिया और अपने राजा के साथ आसमान में उड़ गए।